सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल sanjeev mishra को और प्रेस करिए बेल आइकॉन पर हर तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आप सभी को मेरी ओर से नए साल की ढेरों शुभकामनाएं। Namaskar Doston, मैं हूं संजीव और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ranchi के सबसे खूबसूरत picnic spots के बारे में। तो अगर आप हैं ranchi या इसके आसपास के जगहों से तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल कर दें। तो चलिए आपको बताते हैं ranchi के 5 सबसे शानदार पिकनिक मनाने वाले जगहों के बारे में। नंबर 1 पर जो जगह है उसका नाम है patratu valley. दोस्तों, patratu valley ranchi शहर से 35 किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित एक सुरम्य घाटी है, जहां लोग दूर दूर से घूमने को आते हैं। डैम के चारों ओर प्रकृति की अद्भुत छटा बिखरी हुई है, जो लोगों को काफ़ी लुभाती है। ranchi और रामगढ़ के लोगों के लिए ये एक बहुत ही खूबसूरत पिकनिक स्पॉट माना जाता रहा है। patratu valley के आसपास आप फोटो शूट भी कर सकते हैं। नंबर 2 पर है gonda hills. Ranchi CMPDI के सामने कांके रोड में अवस्थित है ये खूबसूरत सा हिल, जो कि प्राकृतिक सुंदरता का पर्याय माना जाता है। नए साल और वीकेंड में लोगों का हुजूम इस हिल को देखने के लिए आता है। ये हिल एक खूबसूरत लोकेशन में होने के साथ साथ ranchi के लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतर डेस्टिनेशन भी है, जहां लोग बड़ी आराम से पिकनिक मनाने आ सकते हैं। नंबर 3 पर है पंचघाघ फॉल। ranchi के पास एक खूबसूरत सा जगह है खूंटी, जहां पर यह मनोरम वाटरफॉल सिचुएटेड है, जो कि पानी की 5 धाराओं से बनती है। ranchi शहर से पंचघाघ फॉल्स की दूरी लगभग 50 किलोमीटर की है। यहाँ पर पिकनिक मनाने के लिए लोगों की काफ़ी भीड़ रहती है। तो अगर आप इस जगह पर पिकनिक मनाने के लिए जाना चाहते हैं तो जनवरी महीने के किसी भी दिन को सिलेक्ट कर सकते हैं। नंबर 4 पर है ranchi का फन कैसल। दोस्तों, ranchi से रातू की ओर जाने वाली सड़क के किनारे एक बेहद ही खूबसूरत सा कैसल है, जो कि chotanagpur fun castle के नाम से भी जाना जाता है। इस कैसल के अंदर हर तरह के राइड्स तो हैं ही, साथ ही आप इस कैसल के बाहर कई सारे प्राकृतिक जगहों पर पिकनिक मनाने के लिए जा सकते हैं। इस फन कैसल में बोटिंग की सुविधा भी उपलब्ध है। ranchi और मांडर के लोग यह नए साल पर घूमने जरूर जाते हैं। पिकनिक के लिए ranchi का ये एक परफेक्ट डेस्टिनेशन माना जाता है। नंबर 5 पर है tagore hill. tagore hill जो कि ranchi के मोराबादी में सिचुएटेड है, लोगों के बीच आकर्षण का केंद्र रहता है। छुट्टियों और खासकर वीकेंड में लोग इस जगह पर घूमना काफ़ी पसंद करते हैं।
तो दोस्तों, आप इस बार पिकनिक मनाने के लिए कहाँ जा रहे हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबा दीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल कर दीजिए ताकि चैनल की सारी लेटेस्ट अपडेट्स सीधे आपको मिल सके। हमारा वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।